हेलो दोस्तों, वेलकम बैक। स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पॉलिटिकल साइंस की क्लासेस में। मेरा नाम है sonam chauhan और आज हम डिस्कस करेंगे स्पेशली पीजीटी, टीजीटी, जीआईसी या यूजीसी नेट से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन जो पॉलिटिकल साइंस में पूछे जाते हैं। वो एक बेसिक क्वेश्चन हैं जो जिनको हम ज़्यादातर रिप्लेस कर देते हैं, ज़्यादातर हम भूल जाते हैं कि नहीं ये क्वेश्चंस कहाँ पूछे जाते हैं, बहुत ही सिंपल हैं, नहीं नेट या यूजीसी में ये नहीं पूछे जाएंगे। कुछ कॉम्प्लिकेशंस, कुछ कॉम्प्लिकेटेड जो क्वेश्चंस हैं वो पूछे जाएंगे। उन कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चंस को, अ, स्टडी करने के चक्कर में हम बहुत ही बेसिक जो इन्फॉर्मेशन है उनको रिप्लेस कर देते हैं। तो चलिए जानते हैं वो कौन से इन्फॉर्मेशन, वो कौन से टॉप टेन ऐसे क्वेश्चन हैं जो लगातार हर एक को, हर एक एग्जाम में पूछा जाता है। मैं ये नहीं कह रही कि पीजीटी या टीजीटी या यूजीसी नेट में ही पूछे जाते हैं। जितने भी आप गवर्नमेंट जॉब के एग्जाम अगर एसआई की बात करते हैं या किसी भी, अ, यूपीएससी की बात करते हैं, यूपी ट्रिपल एससी की बात करते हैं, लॉ पीसीएस की बात करते हैं, तो वहाँ पे भी ये इस तरह के क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। आप चाहे तो किसी भी प्रैक्टिस सेट को उठा करके या प्रीवियस पेपर को उठा करके आप चेकआउट कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो है कि लोकसभा का नेतृत्व कौन करता है। देखिए क्वेश्चंस लगेगा बहुत ही आसान कि बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, अरे ये कहाँ पूछे जाते हैं एग्जाम में, तो बहुत ही टिपिकल क्वेश्चंस आते हैं। तो आपकी बहुत बड़ी गलती है, आप ऐसी गलती नहीं करनी है आपको। क्योंकि अगर आपने जो बेसिक इन्फॉर्मेशन के जो क्वेश्चंस है, जो छोटे-छोटे सिंपल से क्वेश्चन है, अगर आप इनको रिप्लेस करोगे तो आप बहुत अच्छी मार्किंग से हट जाओगे, अपने आप को दूर कर लोगे। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे कि लोकसभा का नेतृत्व कौन करता है। देखिए जो, अ, लोकसभा होती है उसको लीड कौन करता है, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, उपराष्ट्रपति या लोकसभा का अध्यक्ष। तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही होता है, लोकसभा का अध्यक्ष, क्योंकि हम, अ, हमें क्या पता होता है लोकसभा के, लोकसभा जो होती है उसके दल के नेता को प्रधानमंत्री कहा जाता है। सो, अ, ये तो एक बेसिक इन्फॉर्मेशन है कि लोकसभा का नेता प्रधानमंत्री होता है। बट यहाँ पे देखिए क्वेश्चंस आता है, एक तो होता है लोकसभा को, अ, लीड कौन करता है, बट एक होता है लीडर लोकसभा का नेता कौन होता है, वो प्रधानमंत्री होता है। बट यहाँ पे लोकसभा का अध्यक्ष, जिसको हम स्पीकर बोलते हैं, हॉनेबल स्पीकर बोलते हैं, वो लोकसभा का नेतृत्व करता है, वो लोकसभा को लीड करते हैं। यानी कि जो लोकसभा में सेशंस होते हैं उनको वो, अ, कैसे वो उनको स्टार्ट करना है, कैसे, अ, मतलब पूरा का पूरा प्रोसीजर है। जो स्पीकर बैठे रहते हैं, कभी जाकर के जो लोकसभा टीवी होते हैं, राज्यसभा टीवी होते हैं, वहाँ पे जाकर के आप देख सकते हो, अ, कि वो किस तरीके से वो जो सेशंस होते हैं वो कैसे स्टार्ट होते हैं। तो यहाँ पे लोकसभा का जो अध्यक्ष होता है, जो हॉनेबल स्पीकर होते हैं, वो लोकसभा का नेतृत्व करते हैं। लोकसभा में जितने भी बिल होते हैं सबसे पहले वो उन्हीं की परमिशन से उन पर डिस्कस किया जाता है। और प्रेजेंट में लोकसभा के कौन अध्यक्ष हैं मुझे कमेंट में लिख करके ज़रूर बताना। नेक्स्ट हम बात करते हैं कोई विधेयक विध विधेयक है अथवा नहीं, इसका निर्-, निर्णय कौन करता है। यानी कि कोई बिल फाइनेंशियल बिल है या नहीं है, इसको, अ, डिसीजन कौन देगा, इसको मतलब, अ, परमिशन कौन देगा कि that is a bill is financial bill या is not a financial bill.
तो इसमें चार ऑप्शन दिए हुए हैं कि सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश, लोकसभा का अध्यक्ष, प्रधानमंत्री या इनमें से कोई भी नहीं। तो यहाँ पे इसका जो प्रॉपर रूप से जो निर्णय करता है वो करता है लोकसभा अध्यक्ष। यानी कि सबसे पहले देखिए आपके दो बिल ऐसे होते हैं जो सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में ही रखे जाते हैं, यानी कि फाइनेंशियल बिल और एक जो बजट होता है वो, यानी कि मनी बिल। इन दोनों बिलों को हम सिर्फ और सिर्फ लोकसभा से ही स्टार्ट कर सकते हैं। बाकी बिल किसी भी सभा से, राज्यसभा से या लोकसभा से, डजेंट मैटर, कहीं से भी स्टार्ट हो सकते हैं, बट जो वित्त विधेयक है या जो धन विधेयक है वो हम लोकसभा से ही स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे लोकसभा के जो अध्यक्ष होते हैं वो ही उसको परमिशन देते हैं कि जो बिल है ये फाइनेंशियल बिल में आएगा या ये धन बिल में, यानी कि जो मनी बिल है उसमें आएगा, या फिर ये नॉर्मली जो नॉर्मल बिल होते हैं उसमें आएगा। अगर लोकसभा का अध्यक्ष जो भी बिल के लिए परमिशन देता है उस बिल को उसी के हिसाब से डिस्कस किया जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि धन विधेयक पहले किस सदन में प्रस्तुत किया जाता है। देखिए ये क्वेश्चन अभी मैंने डिस्कस करके बताया अभी। तो यहाँ पे सेकंड जो क्वेश्चन आता है कि जो मनी बिल होता है वो सबसे पहले हम किस सदन में रखते हैं, राज्यसभा में, लोकसभा में, इन दोनों में, या दो या दोनों सदनों में, या दोनों में से किसी में भी नहीं। चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन इसमें बताया गया है कि राज्यसभा में रखा जाता है, या दूसरा लोकसभा में रखा जाता है, या तीसरा किसी भी सदन में नहीं रखा जाता, या दोनों सदनों में। तो यहाँ पे सेकंड जो ऑप्शन है, ऑप्शन बी है, वो सही हो जाता है लोकसभा में। देखिए मनी बिल, मनी बिल का मतलब क्या होता है, इनडायरेक्टली बजट पेश करना। तो बजट लोकसभा में पेश किया जाता है, राज्यसभा में नहीं किया जाता। बजट का मतलब हो, ये होता है कि जो गवर्नमेंट है, जो प्रेजेंट में गवर्नमेंट जो शासन करती है, जो शासक है, अगर वो बजट पेश करेगा तो वो लोकसभा में ही करेगा, क्योंकि वो लोकसभा के बहुमत दल के नेता होता है, जो पीएम होता है, और उसकी एक, उसकी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि पूरे देश का जो क्रय विक्रय, जहाँ पर इन्वेस्ट करना है, जहाँ से रेवेन्यू, मतलब टोटल रूप से जो बजट कितना खर्चा करना है, कितना नहीं करना है, उन सबको वो ही देखता है। सो उसके अलग जैसे डिपार्टमेंट होता है तो फिर वित्त मंत्री उसको प्रस्तुत करता है। तो यहाँ पे लोकसभा में ही सबसे पहले जो धन विधेयक है वो रखा जाता है। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं कि सदन के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक में अध्यक्षता कौन करता है। अगर हम दोनों को, मतलब जो संयुक्त, जो कंबाइंड सेशन की बात करते हैं, ठीक है, तो उनकी अध्यक्षता कौन करता है, तो भी उनकी अध्यक्षता लोकसभा का अध्यक्ष ही करता है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन आएंगे, राष्ट्रपति, लोकसभा का अध्यक्ष, उपराष्ट्रपति या प्रधानमंत्री। देखिए कई बार एक ये भी होता है कि दोनों सेशंस को बुलाने का अधिकार राष्ट्रपति का होता है, ठीक है, वो सेशंस को बुला सकता है। बट यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या बताया गया, अध्यक्षता कौन करता है।
उनको उनको मतलब जो भी परमिशन देना होता है, किसको कितना टाइम तक बोलना है, किस डिबेट पर क्या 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 डिस्कशन होना है, क्या क्या टॉपिक डिबेट के लिए रखना है, वो सब। तो इन सब का काम करने के लिए कौन होता है? लोकसभा का अध्यक्ष होता है। अगर राज्यसभा के भी मेंबर्स हैं, लोकसभा के भी मेंबर्स हैं, इन दोनों का कंबाइंड सेशन चल रहा है तो वहाँ पे अध्यक्षता भी लोकसभा के जो स्पीकर्स होते हैं, होनेबल स्पीकर्स होते हैं, वो ही करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लोकसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या निम्नलिखित में से कितनी होती है? तो यहाँ पे पचास पाँच सौ पचास प्लस दो और is equal to five fifty two, यानी कि पाँच सौ बावन या पाँच सौ पाँच सौ पच्चीस या पाँच सौ पैंतालीस। तो यहाँ पे लोकसभा के सदस्यों की मैक्सिमम जो नंबर होता है वो होता है पाँच सौ पैंतालीस। इससे आगे बढ़ कर के हम पाँच सौ बावन भी बोल देते हैं, बट एग्जैक्टली जो मैक्सिमम नंबर्स हैं वो फाइव फोर्टी फाइव होते हैं। नेक्स्ट है, राज्यसभा सदस्य कितनी अवधि के लिए निर्वाचित होते हैं? तो यहाँ पे आ, वैसे तो अगर हम आ, बिल्कुल एक्यूरेट इसका टर्म बताते हैं तो वो छः साल का होता है। देखिए पहला ऑप्शन आएगा दो वर्ष, फिर पाँच वर्ष, चार वर्ष, छः वर्ष। तो यहाँ पर राज्यसभा का अगर अवधि की बात करते हैं तो छः साल की राज्यसभा की अवधि होती है। बट इसका जो कंसेप्ट होता है वो होता ही है कि हर दूसरे साल एक तिहाई सदस्य बाहर निकल जाते हैं और एक तिहाई सदस्य इंक्लूड हो जाते हैं राज्यसभा में। ये इसका प्रोसीजर है। तो ये कहने के लिए तुम छः साल रखते हैं इसका, बट ये कभी भंग नहीं होती है, ये परमानेंट अपना चलती रहती है, क्योंकि हर दूसरे साल एक तिहाई सदस्य बाहर निकल जाते हैं और एक तिहाई सदस्य नए इंक्लूड हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्यसभा के सदस्यों की संख्या में निम्नलिखित में से कितनी होती है? अगर हम संख्या की बात करें राज्यसभा की तो 250। तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाता है, यानी कि 250 मैक्सिमम संख्या मानी जाती है। वैसे 245 भी बोलते हैं, बट मैक्सिमम की अगर बात करें तो 250 यहाँ पे रखी जाती है। किसी किसी बुक्स में आपको दो सौ बावन भी मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन संसद का अंग नहीं है? तो देखिए हमारी संसद तीन बॉडी से मिलकर के बनती है, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। तो यहाँ पे जो फोर्थ ऑप्शन है उपराष्ट्रपति, ये गलत है, ये नहीं है। हमारी पार्लियामेंट का अंग उपराष्ट्रपति नहीं होता है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वतंत्र भारत की लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन थे? तो पहला पीएम सईद, पीएम संगमा, जी एस या फिर G M C Balayogi, G V Mavalankar. तो यहाँ पे जब हमारा भारत आज़ाद हुआ था, उसके बाद जब हमारे पर, जो पार्लियामेंट है वो स्टैब्लिश की गई थी, तो सबसे पहले सबसे पहले लोकसभा के जो अध्यक्ष थे वो कौन थे? तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही होता है, जी वी मावलंकर। सो ये थे टॉप टेन के वो क्वेश्चंस जो ज़्यादातर स्टूडेंट्स उनको रिप्लेस कर देते हैं, ये सोच करके कि ये तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, कहाँ एग्जाम में इनको पूछने वाला है। बट सो सिंपल क्वेश्चन है, टिपिकल नहीं है, बट पूछे ज़रूर जाते हैं और यही ऐसे क्वेश्चंस हैं जो हम गलती करते हैं इनको रिप्लेस करने की। तो इस तरह के क्वेश्चंस को लगातार पढ़ना ज़रूरी है। अपने माइंड में इस तरह के क्वेश्चंस को सेट करके रखिए, याद करके रखिए कि ये भी क्वेश्चंस आते हैं। आज का वीडियो लेक्चर आपको काफ़ी हद तक पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो लेक्चर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा है, पसंद आया है, तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब करें। और अगर आप चाहते हैं कि मैं इसी तरह के जो क्वेश्चन से रिलेटेड जो पेपर है, यानी कि जो पीजीटी, टीजीटी या इस तरह के जो भी एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, उनकी भी एक सीरीज़ लेकर के आऊँ, तो मुझे कमेंट्स बॉक्स में लिख करके बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।